ओम शांति।
ओम शांति।
ओम शांति।
ओम शांति।
ओम शांति।
ओम शांति।
आज बाबा कह रहे हैं, मीठे बच्चे, अंतर्मुखी होकर याद का अभ्यास करो। चेक करो कि आत्माभिमानी और परमात्मा अभिमानी कितने समय रहते हैं, है ना। अंतर्मुखी मतलब अंतर मतलब आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर सोचना, है ना। और हम लोग बाहरमुखी ज़्यादा हैं, दिन भर हम बाहरमुखी रहते हैं, दूसरे बातों में, या तो फ़ोन में किसी से गपशप मार रहे हैं या टीवी देख रहे हैं, टीवी के सीरियल्स में लगे हुए हैं, मतलब बाहरी सब चीज़ों का आकर्षण बाहर के लोगों से। और जो अंतर का है, मतलब आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर अंदर तरफ से अपने आप को याद करना है, वो चीज़ हम अभी नहीं कर पा रहे हैं। तो दिन भर बाहर मुखी रह के अचानक से अंतर्मुखी होना चाहते हैं, यानी ओम शांति।
ओम शांति। यू सब आएगा अथी मिस्त्री।
तो दिन भर हम बाहर मुखी रहते हैं, बाहरी बातों में रहते हैं, आत्मिक स्वरूप में नहीं रहते। और अचानक हम नुमा में बैठ जाएंगे या अमृत वेला बैठ जाएंगे तो योग लगेगा क्या हमारा? और इसीलिए इसीलिए बाबा कहता है कि बार बार वो अभ्यास करो, ताकि जब फाइनल पेपर जब आएगा तो हमको कोशिश नहीं करना पड़ेगा, नेचुरल हो जाएगा। अंतमति से गति कहते हैं ना, वो नेचुरल हो जाएगा। तो इसलिए बाबा कहता है चेक करो कि कितने देर तक आत्माभिमानी रहते हो और परमात्मा अभिमानी, मतलब एक तो मैं आत्मिक स्वरूप में हूँ, अपनी स्वरूप में, असली स्वरूप में, स्वस्वरूप में स्थित हूँ, या फिर मैं बाबा की याद में कितनी देर तक हूँ। परमात्मा अभिमानी यानी बाबा की याद में, बाबा का हर एक्यूरेट श्रीमत का पालन करते हुए चलना, तो ये चेक करना है। प्रश्न, जो बच्चे एकांत में जाकर आत्माभिमानी बनने की प्रैक्टिस करते हैं उनकी निशानी क्या होगी? उसकी निशानी बाबा आज बता दे रहा है, जिसमें आप अपने आप चेक करेंगे कि क्या मेरे साथ ऐसा है। बाबा कह रहा है उनके मुख से कभी उल्टा सुल्टा बोल नहीं निकलेगा। ये निशानी है आत्माभिमानी का। भाई भाई का आपस में बहुत प्यार रहेगा। भाई भाई अर्थात मैं आत्मा, आप भी आत्मा, सब आत्मा आत्मा रूप में भाई भाई हैं, तो हर एक के प्रति प्यार रहेगा। कोई अपना मेरा बेटा है, बेटी है, पति है, पत्नी है, इस सबसे अलग है ना। हर एक जो रोड में चलता हुआ जो आ, ऐसा आदमी जिसको हम नहीं भी पहचान रहे हैं, पर वो भी मेरा भाई है आत्मा रूप में, क्योंकि हम एक परमात्मा की संतान है। जिस दिन ये सोच हो जाएगी, जब हम शुरू शुरू ज्ञान में आए थे ना, तो उसमें बड़ा नशा रहता था और बस शरीर देखने का मन ही नहीं करता था।
तो उस समय सपना बाबा दिखाया कि जिस दिन आपके घर में कोई नौकर आता है, कोई गैस का सिलेंडर लेके आपके घर में आता है है ना, वो क्या हुआ? उसका स्टेज तो हमसे नीचे हुआ। उसके लिए भी आपको वही प्रेम रहेगा जो घर के और अन्य आत्माओं के प्रति है। जब वो भेदभाव आपके अंदर से खत्म हो जाएगा, ये हमको दिखाया गया कि तब वो स्थिति हमारी होगी। कहने का अर्थ है ना कि कोई भेदभाव नहीं। बाबा क्या कहता है? देह सहित देह के सर्व संबंधों को भूलकर। तो हम इसी में तो अटके हुए हैं। देह के संबंध से आपको हटकर बेहद में आ गए, वो हद था। हद में एक ही छोटे से परिवार, और हद में भी कितने बड़े परिवार में हम अटके हुए अब तो पति पत्नी और एक दो बच्चे, अब तो माँ बाप भी बहुत भारी लगने लगे। तो आ गए ना हद से भी बहुत हद में। और बाबा जब बेहद की स्थिति में, जब आत्मिक स्वरूप में होता है तो सारी दुनिया के 800 करोड़ आत्माएँ मेरे भाई, क्योंकि हम एक परमात्मा की संतान। तो सदा क्षीरखंड होकर रहेंगे। क्षीरखंड, दूध और खीर मिल, चावल मिल, मिलकर और चीनी मिलकर, तीनों चीज़ मिलकर कितना अच्छा एक कॉम्बिनेशन तैयार होता है, जो एक मिष्ठान बन जाता है। हमें भी वैसा ही रहना है, हर एक अलग अलग संस्कार के, सब अलग अलग संस्कार के, लेकिन सब जब एक साथ मिल करके किसी का एक कोई गुण, किसी का कोई गुण मिलाकर जब हम तैयार करते हैं तो एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन तैयार हो जाएगा ना, एक अच्छी आत्मा। तो हम ब्राह्मण आत्माएँ क्या है, अलग अलग परिवार से, अलग अलग संस्कार से है, लेकिन आज सब एक हो रहे हैं ना, सब एक दूसरे को एक्सेप्ट कर रहे हैं ना, सब तो अलग अलग स्वभाव संस्कार के थे। तो इसलिए बाबा कहता है कि क्षीर खंड होकर रहेंगे, ये निशानी है। ये नहीं कि आपका ये स्वभाव संस्कार हमको पसंद नहीं है, मेरा तो यही स्वभाव संस्कार है, हमको अपना स्वभाव संस्कार पसंद है, ये चीज़ नहीं। धारणा बहुत अच्छी होगी, उनसे कोई विकर्म नहीं होगा। धारणा में सूक्ष्म भी स्थूल भी, हर प्रकार की धारणा परफेक्ट होगी, उनसे कोई विकर्म नहीं होगा। उनकी दृष्टि बहुत मीठी होगी किसी के भी प्रति, कभी देह अभिमान नहीं आएगा, कोई को भी दुख नहीं देंगे। ये सारा निशानी है। अब ये सब हमें अपने पर देखना है, लागू करके क्या है या अभी कुछ कमी। ओम शांति। रूहानी बच्चों प्रति सिर्फ रूह कहेंगे तो फिर जीव निकल आता है, इसलिए रूहानी बच्चों प्रति रूहानी बाप समझाते हैं। सिर्फ रूहानी कहेंगे तो केवल आत्मा रह जाएगा, लेकिन रूहानी बच्चों प्रति बाबा कहता है तो मतलब आत्मा और देह, तब जीव आत्मा के रूप में, फिर जीव तो अलग हो गया ना। इसीलिए बाबा कहता है रूहानी बच्चों प्रति केवल रूह नहीं कहता, रूहानी बच्चों कहता है, यानी आत्मा और जीव दोनों, यानी शरीर और आत्मा दोनों के कॉम्बिनेशन को लेकर बाबा बता रहे हैं।
तो इसीलिए बाबा कहता है ना कि सिर्फ रूह नहीं करे, रूहानी बच्चों प्रति यानी जीव आत्मा, शरीर और आत्मा दोनों को लेकर, और रूहानी बाप समझाते हैं अपने को आत्मा समझना है। तुम जीव आत्मा हो लेकिन अपने आप को केवल आत्मा समझना है। हम आत्माओं को बाप से यह ज्ञान मिलता है, मिलती है, बच्चों को देही अभिमानी होकर रहना है। बाप आए ही हैं बच्चों को ले जाने के लिए। भल सतयुग में तुम आत्माभिमानी बनते हो परंतु परमात्मा अभिमानी नहीं। बाबा को हम नहीं जानते हैं, बाबा के श्रीमत को नहीं जानते हैं। सारा जो संस्कार हम लेकर गए हैं वो संस्कार मेरे ब्लड में समा गया। कहते हैं ना, अरे राजपूतों के तो खून में ही एक मतलब क्या बोलते हैं, बहादुरी है, है ना, बहादुरी है, उसको खून में ही है। तो वो खून में मेरा समा जाएगा। उसके लिए हमको याद नहीं रहेगा कि हम क्या ऐसा करके आए थे जिसके वजह से ये संस्कार मिला है। हम सब कुछ अच्छा करते हुए भी हमारे अंदर ये अभिमान नहीं रहेगा कि हम अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि हम बुरा जानते ही नहीं। तो इसलिए बाबा कहता है यहाँ तुम आत्माभिमानी बनते हो तो परमात्मा अभिमानी भी, अर्थात हम बाप की संतान है। यहाँ और वहाँ में बहुत फर्क है। यहाँ है पढ़ाई और वहाँ पढ़ने की बात नहीं है। वहाँ तो, वहाँ पर, यहाँ तो एक छोटी सी नौकरी के लिए कितना सारा हम तैयारी कर रहे हैं। क्यों इतना सारा जनसंख्या हो गया है, तो एक एक चीज के लिए मतलब एक नौकरी है जिसमें ला एक सिर्फ एक नौकरी है और उसमें एक लाख लोग पहुंचते हैं। और वहाँ सतयुग में तो हमारा, हमारे पास सब कुछ रहेगा, तो वो पढ़ाई हमको डॉक्टरी इंजीनियरिंग पढ़ने का वहाँ पर जरूरत नहीं पड़ेगा। तो यहाँ हर, तो बाबा कहता है यहाँ हर एक, हर एक अपने को आत्मा समझता है और बाबा हमको पढ़ाते हैं। इस निश्चय पर रहकर सुनेंगे तो धारणा बहुत अच्छी होगी। इसलिए बाबा कहता है जब मुरली सुने तो एक पहले से योग लगा ले कि मैं आत्मा इन कानों द्वारा सुन रही हूँ बाबा का ज्ञान। तो आत्माभिमानी बनते जाएंगे। इस अवस्था में टिकने की मंजिल, मंजिल बहुत बड़ी है, सुनने में बहुत सहज लगता है। बच्चों को यही अनुभव सुनाना है कि हम कैसे अपने को आत्मा और दूसरों को भी आत्मा समझकर बात करते हैं। बाप कहते हैं मैं भले शरीर में हूँ परंतु यह मेरा असूल असूल की प्रैक्टिस है, मैं बच्चों को आत्मा ही समझता हूँ, क्योंकि बाबा का तो, बाबा का तो शरीर है ही नहीं, इसलिए वो उनको मतलब मेहनत नहीं करना पड़ता। तो आत्मा को पढ़ाता हूँ। भक्ति मार्ग में भी आत्मा पाठ बजाती आई है, पाठ बजाते बजाते पतित बनी है, अब फिर आत्मा को पवित्र बनना है। सो जब तक बाप को परमात्मा समझकर याद नहीं करेंगे तो पवित्र कैसे बनेंगे? इस पर बच्चों को बहुत अंतर्मुखी होकर याद का अभ्यास करना है, आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर अपने आप का चेकिंग, अपने आप पर पूरा ध्यान, जो हमारा बाहरी अटेंशन है ना, उससे निकालकर अपने हर कर्म के प्रति अटेंशन।
नॉलेज तो सहज है, ज्ञान बहुत सहज है। बाबा कहता है कि अभी किसी को भी सेवन डेज़ का कोर्स कराने के लिए आप दे देंगे, आराम से करा देगा। क्योंकि इतने यूट्यूब में इतने सारे ज्ञान का मतलब आ गया है ना, वीडियो क्या आप देखकर सीख लिए। लेकिन योग, बाबा क्या कहता है, आखिर में भीष्म पितामह को कौन बान लगाएगा? जो योगयुक्त रहेंगे वही ना, क्योंकि भीष्म पितामह कौन? जो कहे कि धर्म हमको तो अपने मजबूर है, हम अपने कर्तव्य के प्रति मजबूर हैं, तो आज वो सब भीष्म पितामह नहीं है। जो कह रहे हैं हम अपने कर्म के प्रति क्या करें, घर परिवार को कैसे छोड़ दे, ये सब अभी छोड़ नहीं रहे हैं। लेकिन लास्ट में जब योग युक्त होकर हम ज्ञान देंगे तो उन सबको बान लगेगा। तो इसलिए बाबा कहता है अंतर्मुखी होकर ज्ञान देंगे तब नॉलेज बहुत सहज है, लेकिन योगयुक्त अवस्था होनी चाहिए। बाकी यह निश्चय पक्का रहे कि हम आत्मा पढ़ते हैं, बाबा हमको पढ़ाते हैं, तो धारणा भी होगी और कोई विकर्म नहीं होगा, कोई देह का भान नहीं। ऐसे नहीं इस समय हमसे कोई विकर्म नहीं होता है। <laughs> विकर्मा जी तो अंत में बनेंगे, अभी भी हो जाता है। कभी भी किसी का कोई बात के लिए अगर संकल्प भी चल गया तो विकर्म हो गया ना। बाबा कहता है हर बात को एक्सेप्ट करना है। तो भाई भाई की दृष्टि बहुत मीठी रहती है, इसमें कभी देह अभिमान नहीं आएगा। हम आत्मा परम आत्मा के बच्चे हैं, सब आत्मा है। ये दृष्टि जब रहेगी तो कोई कब भान कब आता है? जब हम देखते हैं कि वो देह, अब फलाना आदमी ऐसे कर दिया, मेरा बेटा तो ऐसे ही करता है, मेरी बेटी तो ऐसे ही करती है, ये सारा देह भान का है, है ना। तो हर चीज में क्या समझना है कि सब आत्मा अपने रोल को परफेक्ट निभा रही है। कितना अच्छा डायरेक्टर बैठा हुआ है। आप सोचते हैं कि पिक्चर हम जिसमें देखते हैं उसमें हीरो हीरोइन को बोला गया है कि यही डायलॉग आपको बोलना है और उसको किस एक्सप्रेशन से बोलना है, जब तक नहीं होता तब तक रीटेक बार बार होता है, यानी एक्सप्रेशन भी वही बता रहा है। तो एक्सप्रेशन भी बाबा दिया हुआ है, यहाँ पर डायरेक्टर बैठा हुआ है, तो ये क्यों सोचे कि उसका चेहरा का हाव भाव ऐसा था, बोल रहा था तो इस तरह का था। अरे डायरेक्टर सब कुछ दिया है एक्यूरेटली करके, स्क्रिप्ट पूरी तरह से तैयार मिला है, तो सब निर्दोष हुए ना। तो बच्चे समझते हैं बाप की नॉलेज बड़ी डीप है। अगर ऊंच से ऊंच बनना है तो यह प्रैक्टिस अच्छी रीति करनी पड़े, इस पर गौर करना पड़े। अंतर्मुखी होने के लिए एकांत भी चाहिए। एकांत का मतलब हम्म, क्या हो गया है इस आत्मा को? एक मिनट आप लोग, हेलो,
हाँ हेलो मुरली क्लास हो गया?
हो रहा है, आप जुड़ नहीं रहे हैं।
नहीं तो नहीं हम नहीं हो रहा पा हो रहा है।
नेट ऑन कीजिए,
नेट ऑन ऑन किए थे।
नेट ऑन कीजिए, आएगा। नेट ऑन नहीं करती हैं, बार बार तो कॉल जा रहा है।
तो बाबा कहता है इस पर गौर करना पड़े, अंतर्मुखी होने के लिए एकांत भी चाहिए। यहाँ जैसा एकांत घर में धंधे दोरी में तो मिल न सके। मधुबन का एकांत का बाबा बात कर रहा है, तो यहाँ तुम प्रैक्ट-, यह प्रैक्टिस बहुत अच्छी कर सकते हो। तो बाबा कहता है एकांत का मतलब वो नहीं कि हम अकेले एक कमरे में बैठ गए और बस किसी को आने नहीं देना है, एकदम एकाग्रता का अभ्यास करना है। ये हठ योगी का प्रयास हुआ। हमारी स्थिति ऐसी होनी चाहिए कि हजार के भीड़ में हम उस अनुभव को कर सकें, क्योंकि लास्ट टाइम में आप क्या खोजेंगे, भीड़ एकांत खोजेंगे क्या? आपका उस समय ऐसा स्थिति रहेगा कि घर के बाहर में ऐसी ऐसी परिस्थिति रहेगी कि देख कर डर लगेगा। बाबा कहता है खून की नदियां बहेंगी, उस समय कहाँ आप एकांत ढूंढेंगे? तो इसलिए बाबा कहता है यहाँ तुम यह प्रैक्टिस बहुत अच्छी कर सकती हो। आत्मा को ही देखना पड़े, अपने को भी आत्मा समझना है। यह प्रैक्टिस यहाँ करने की आदत पड़ जाएगी। फिर अपना चार्ट भी रखना चाहिए, कहाँ तक आत्माभिमानी बने हैं। आत्मा को ही हम सुनाते हैं, उनसे ही बातचीत करते हैं। यह प्रैक्टिस बहुत अच्छी चाहिए। बच्चे समझते होंगे कि यह बात तो ठीक है, देह अभिमान निकल जाए और हम आत्माभिमानी बन जाए, धारणा करते और कराते जाएं। बच्चे भी तो यही सोचते हैं ना। कोशिश कर अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना। यह चार्ट बड़ा डीप। बड़े बड़े महारथी भी समझते होंगे बाबा जो दिन प्रतिदिन सब्जेक्ट देते हैं विचार सागर मंथन करने के लिए, यह तो बहुत बड़ी पॉइंट्स है। फिर कभी भी मुख से कोई उल्टा सुल्टा अक्षर नहीं निकलेगा। भाइयों भाइयों का आपस में बहुत प्यार हो जाएगा। हम सब ईश्वर की संतान हैं। ये करते करते मतलब क्या होता है कि लड़की तो 25 साल तक अपने परिवार में रही थी, 20-25 साल के बाद शादी हुआ और अचानक एक घर में जाती है, क्या अचानक एक्सेप्ट करती है पूरे परिवार को? अचानक तो नहीं करती है। रहते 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 फिर ऐसी स्थिति हो जाती है कि वो घर अपना लगने लगता है और मायका पुराना पराया लगने लगता है, है ना। हाँ, एक चीज़ है कि माइंडसेट बना हुआ है कि हम हैं ही, बच्ची को बचपन से बताया जाता है कि तुम पराये घर की हो, तो एक माइंडसेट तो रहता है। लेकिन फिर भी जहाँ रही थी उससे फिर अलग होकर रहने में फिर थोड़ा समय लगता है। तो यहाँ भी हमको प्रैक्टिस ही करना है। हम जान रहे थे कि हम एक परमात्मा की संतान है, अगर जानते तो हम इतना लड़ाई झगड़ा क्यों करते? हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इतने सारे 300 धर्म कहा, कहा जाता है कि 300 धर्म है, कितने धर्मों में क्यों बटे रहते हैं? तो इसलिए बाबा कहता है प्रैक्टिस करते रहो। बाप की महिमा को तो जानते ही हो, श्री कृष्ण की महिमा अलग, उनको कहते हैं सर्वगुण संपन्न। परंतु श्री कृष्ण के पास गुण कहाँ से आए? ये गुण उन्होंने, उनको किसने दिया? आंख खोल कर सब सुनेंगे, आंख खोल कर सब कोई सुनेंगे, आंख खोल कर सुनेंगे, है ना?
आता सुचत नाही की।
क्योंकि <laughs> बोलते हैं कि आंख बंद है बस ऐसे ही, कौन जान रहा है? आंख खुला करके बाबा क्या बोलता है, योग तक आपको आंख खोल के लगाना है, तो मुरली आंख बंद करके क्यों सुनेंगे?
बल्कि उनकी महिमा अलग है, परंतु सर्व गुण संपन्न बना तो ज्ञान सागर बाप से ही है ना तो अपनी जाँच बहुत रखनी है। कदम कदम पर पूरा पोता मेल निकालना है। हम कृष्ण की पूजा किए जा रहे हैं, लेकिन वो स्थिति कैसे उनकी बनी? कैसे वो इतना प्यारा बन गया कि हर छोटा है तो हर एक स्त्री चाहती है कि मेरा बच्चा ऐसा हो। जब बड़ा है तो हर स्त्री चाहती है कि मेरा पति ऐसा हो। तो कौन इसको ऐसा बनाए? तो बस पूजा किए जा रहे हैं। व्यापारी लोग सारे दिन की मुरादी रात को संभालते हैं। तुम्हारा भी व्यापार है ना, रात्रि को जाँच करनी है। इसलिए बाबा कहता है रात में व्यापारी जब दुकान बंद करने लगता है तो देखता है कि मेरे दिन भर की कमाई कितनी रही। तो हमें भी अंत समय में जब रात में सोने जाते हैं तो अपना देखना है कि दिन भर मेरा कैसा रहा चार्ट। बाप को दे कि नहीं दे, बाप के पास तो सब एक्यूरेट पहुँच रहा है, लेकिन सारा चीज क्या है, रिजल्ट हमको खुद तय करना है कि क्या हम कैसा कर रहे हैं। इसलिए हमें अपना पोता में लिखना है। हमने सबको भाई भाई समझकर बात की, ये चेक करना है। रात में जब सोएँगे क्या पति को पति तो नहीं समझ लिया, कोई को भी दुख तो नहीं दिया, क्योंकि तुम जानते हो कि हम सब भाई क्षीर सागर की तरफ जा रहे हैं। यह है विषय सागर। तुम अभी न रावण राज्य में हो न राम राज्य में हो, तुम बीच में हो। न हम कलयुग में हैं न हम सतयुग में हैं। अभी हम उस युग में हैं जहाँ हम नए युग में जाने की तैयारी कर रहे हैं। तुम बीच में हो तो अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है, देखना है कि कहाँ तक हमारी वह भाई भाई की दृष्टि की अवस्था रही, यही चेकिंग है। तो बाबा बोलते हैं ना, पोता में लिखते हो तो क्या लिख देते हो, बस दिन भर में दो चार बात लिखे और खत्म कर दी। अपनी चेकिंग करके मुझे बता कि कब कब दृष्टि खराब हुई। जब बोल देंगे बाबा को ना, लिख देंगे तो वो चीज़ फिर बाबा ठीक करने लगता है, क्योंकि आपको महसूस हुआ तब तो आप पोता मिल में लिखे ना। हम सब आत्माएँ आपस में भाई भाई हैं। हम इस शरीर से पाठ बजाते हैं। आत्मा अविनाशी और शरीर विनाशी है। हमने चौरासी जन्मों का पाठ बजाया है, ये लास्ट जन्म है। फिर हम इसमें, इस रोल में हम क्यों फंसे? जब तिरासी जन्म हमने पार कर लिया तो ये चौरासीवें जन्म में हम क्यों अटके? और यहाँ तो भगवान स्वयं साथ है। अब बाप आए हैं, कहते हैं माँ में कम याद करो, अपने को आत्मा समझो। आत्मा समझने से भाई भाई हो जाते हैं या बाप ही समझाते हैं। बाप के सिवाय और कोई का पार्ट नहीं है। प्रेरणा आदि की तो बात नहीं। जैसे टीचर बैठकर समझाते हैं, मतलब बाबा कहता है ना, जैसे सोचते हैं कि भगवान क्यों आएगा, टच कर देगा बुद्धि को। अगर ऐसी स्थिति रहती ना तो सब अपना अलग अलग बात बोलता है। आज अपना अपना सब बोल रहा है ना, कितने सारे लोग बैठे हुए हैं सत्संग खोल करके और सब अपना अपना चला रहे हैं। जब बोलते हैं कि भगवान प्रेरणा देगा तो कल कोई कुछ बोलता, कोई कुछ। आज प्रेरणा दिया है ना कि 108 नारियल फोड़ देना है, बस फोड़ने लग, लगते सब। तो इसीलिए भगवान को आना पड़ता है। जैसे टीचर बैठ समझाते हैं वैसे बाप बच्चों को समझाते हैं।
यह विचार करने की बात है, इसमें समय भी देना पड़ता है। बाप ने धंधा आदि करने के लिए तो कह दिया है, लेकिन याद की यात्रा भी तो जरूरी है ना। बाबा ने सब कुछ बता दिया, लेकिन बाबा कहता है सबसे जरूरी है याद की यात्रा, क्योंकि जो करवा रहा है, जो टीचर हमें पढ़ा रहा है, सबसे ज्यादा तो वही उसी की शक्ति से हम काम कर रहे हैं। नहीं तो इतने संन्यासी घर छोड़कर निकल गए और ब्रह्मचर्य का एक संन्यास धर्म ही चल पड़ा। लेकिन क्या सब संन्यासी हो गए या भारत पवित्र हो गए? नहीं हुआ ना। लेकिन आज घर गृहस्थ में रहते, एक बिस्तर में रहकर भी हम पवित्रता में रह रहे हैं। इस शक्ति किसकी है? भगवान की है ना। तो इसके लिए भी टाइम निकालना चाहिए। सेवा में भी, सेवा भी सबकी भिन्न भिन्न है, कोई बहुत टाइम निकाल सकते हैं, मैगजीन में भी युक्ति से लिखना है, मतलब जिसका जैसा अपना स्थिति है, बहुत किसी का कम काम है अपने घर में तो बहुत कम समय निकाल सकते हैं ना, जल्दी से निपटा करके कि अभी रहना चाहिए कि कितना हम कमाई कर लें, क्योंकि ये समय फिर लौट कर नहीं आएगा। तो बाबा कहता है मैगजीन में भी युक्ति से लिखना है कि यहाँ ऐसे बाप को क्या याद करना होता है, एक दो को भाई भाई समझना होता है। बाप आकर सभी आत्माओं को पढ़ाते हैं, आत्मा में दैवी गुणों के संस्कार अभी भरने हैं। मनुष्य पूछते हैं भारत का प्राचीन योग क्या है? प्राचीन योग के बारे में लोगों को विदेश से बुला करके यहाँ सिखाया जाता है, लेकिन कोई जानता नहीं। योग को तो केवल परमात्मा जानता है। आप भगवान को ही नहीं जानते तो योग किससे लगाना सिखाएंगे? ये ज्ञान तो स्वयं भगवान आएंगे तब ना बताएंगे। तो इसलिए बाबा कहता है तुम समझा सकते हो, परंतु तुम अभी बहुत थोड़े हो, तुम्हारा नाम निकला नहीं है अभी। ये साकार मुरली है तो उस समय तो बहुत थोड़े थे, अब तो बहुत है। ईश्वर योग सिखलाते हैं, जरूर उनके बच्चे भी होंगे, वह भी जानते होंगे कि यह किसको भी पता नहीं है। निराकार बाप कैसे आकर पढ़ाते हैं, वह खुद ही समझाते हैं कि मैं कल्प कल्प संगम युग आकर खुद पढ़ाता हूँ, कि मैं ऐसे आता हूँ। अपने खुद बताते हैं कि मैं ऐसे आता हूँ और ऐसे ज्ञान देता हूँ। इसलिए गीता लिखा गया है, लेकिन गीता को पढ़िएगा, पूरा गीता पढ़ जाइए आप, योग क्या है पूरा क्लियर नहीं किया गया है। सारी बातों में कंफ्यूजन है। जब खुद कृष्ण कह रहे हैं कि मैं अभोक्ता अकर्ता हूँ, अजन्मा हूँ, जबकि सब कुछ वो कर रहा है, अजन्मा नहीं है, जन्म में आया, जन्म मरण में भी आया, खाया पिया भी, हाँ, सारा माखन चुरा के खा गया, आज तक आज तक बदनाम है, और उसके बाद कह देते हैं कि अभोक्ता है। हमने ध्यान ही नहीं दिया। हम एक बने बनाए जो होता है ना कि बने बनाए ढर्रे पर चले आ रहे हैं और हम उसमें चेंजिंग नहीं चाहते। तो इसलिए बाबा कहता है किसके तन में आता हूँ, इसमें मुझने की भी बात नहीं है, या बना बनाया ड्रामा है, फिक्स्ड है, वही तन है, उसी तन का आधार लेता हूँ। किसी भी तन में आते तो कहते कि वही तन क्यों, एक ही तन लेंगे ना।
तो एक में ही आता हूँ, प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा स्थापना। यह मुरब्बी बच्चा पहले पहले बनते हैं। मुरब्बी बच्चा मतलब बिल्कुल आज्ञाकारी। कैसा आज्ञाकारी था कि साक्षात्कार हुआ और तुरंत उस बात को एक्सेप्ट कर लिया, करोड़ों का संपत्ति लगा दिया। सोचता ना कि हो सकता है हम सपना देख रहे थे, ये ख्याल कभी नहीं आया। एक पल में सब कुछ लगा दिया। उसके बाद जब बेघरी पाठ आया तब भी ख्याल नहीं चला कि ऐसा भगवान का कार्य में ऐसा हो रहा है कि तीन टाइम खाने को नहीं मिल रहा है, कहीं हम गलत कर्म तो नहीं कर दिए, कहीं मुझसे गलती तो नहीं हो गया। एक पल के लिए संकल्प नहीं चला। इसलिए बाबा का था सबसे मुरब्बी आज्ञाकारी बच्चा। आदि सनातन देवी देवता धर्म स्थापन करते हैं, फिर वही पहले नंबर में आते हैं। इस चित्र पर समझानी बहुत अच्छी है। ब्रह्मा सो विष्णु, विष्णु सो ब्रह्मा कैसे बनते हैं यह और कोई समझा नहीं सकता। ब्रह्मा ही विष्णु बनता है और फिर विष्णु से ही ब्रह्मा। चौरासी जन्म लगता है विष्णु से ब्रह्मा बनने में, लेकिन ब्रह्मा से विष्णु बनने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो यह और कोई नहीं समझा सकता, समझाने की युक्ति चाहिए। अभी तुम जानते हो कि बाबा कैसे देवता धर्म की स्थापना कर रहे हैं, कैसे चक्र फिरता है, इन बातों को कोई और जान नहीं सकता। तो बाप कहते हैं कि ऐसे युक्त, ऐसे ऐसे युक्ति से लिखो, यथार्थ योग कौन सिखला सकते हैं यह मालूम पड़ जाए तो तुम्हारे पास ढेर आ जाएँगे। इतने बड़े आश्रम जो हैं सब हिलने लग पड़ेंगे। बाबा महावाक्य कह दिया कि सारे जितने अभी सत्संग के बड़े बड़े आश्रम बन रहे हैं ना, सब हिलने लगेंगे, क्योंकि अब तो बाबा का ज्ञान समझ रहे हैं हम, थोड़े बच्चे ही बहुत कुछ समझने लगे कि सब तो झूठा है। तो सब यह पिछाड़ी को होना है। फिर वंडर खाएँगे कि इतनी सब संस्थाएँ भक्ति मार्ग की हैं, ज्ञान मार्ग की एक भी नहीं है। तब ही तुम्हारी विजय होगी, क्योंकि सब भक्ति मार्ग के हैं और भक्ति अब सबको समझ में आने लगेगा। बहुत लोगों को समझ में आने लगा है, लेकिन लोग क्या कहते हैं ना, लोगों का अपना भी एक थॉट है ना, अपने अनुसार अभी भी बदल नहीं रहे हैं। बहुत दुख आने लगा जीवन में, भक्ति छोड़ दिया। अरे हम भक्ति बहुत कर रहे थे, बहुत सारा व्रत किए, बहुत सारा पूजा पाठ किए, लेकिन मेरा जीवन में कोई सुधार नहीं हुआ, मेरा और भी प्रॉब्लम आ रहा था, हम छोड़ दिए, हम पूजा पाठ करना सब छोड़ दिए, नास्तिक हो गए। हमने शराब पिया, मेरा घर बर, पर, परिवार बर्बाद हो गया। हम कभी नहीं कहते कि इस वजह से हमने शराब छोड़ दिया। कोई कहा आज तक? हम जुआ खेलते हैं, मैंने पूरा घर बर्बाद कर दिया, इस जुआ को कभी नहीं खेलेंगे, ये कोई नहीं कहता है। बड़ी आसानी से कहते हैं भक्ति छोड़ दी है, हाँ घमंड से कहते, जैसे कि भक्ति कोई बोला था करने के लिए। तो बाबा कहता है यह भी तुम जानते हो कि हर पांच हजार वर्ष के बाद बाप आते हैं, बाप द्वारा तुम सीख रहे हो, औरों को सिखलाते हो, कैसे किसको लिखत में समझाना है, यह सब कल्प कल्प युक्तियां निकलती हैं जो बहुतों को पता पड़ जाता है। सिवाय बाप के एक धर्म की स्थापना कोई कर नहीं सकता। कहाँ बाप के अलावा इतने सारे धर्म निकल गए। अब धर्म, यही धर्म आपस में लड़ेंगे और खून की नदियां बहेंगी।
लेकिन बाप जब आएगा तो एक सत्य धर्म की स्थापना करेगा और ऐसा धर्म की स्थापना करेगा जिसमें मंदिर का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि सबसे पहले यही शरीर हमारा मंदिर और उसमें मैं आत्मा देवता, मैं अपने सारे कर्म श्रेष्ठ करूँगी। तो मैं जब देवता, मैं यही, मेरा शरीर ही मंदिर, तो घर अपने आप में मंदिर, घर के सभी सदस्य देवी देवता, फिर मंदिर का ज़रूरत नहीं। लेकिन मंदिर का ज़रूरत द्वापर में पड़ता है जब हम जानते हैं कि अब शरीर मंदिर नहीं रहा, घर मंदिर नहीं रहा, घर आश्रम नहीं रहा, तब जाकर बाहर मंदिर बनाते हैं। तो बाबा कहता है सिवाय बाप के एक धर्म की स्थापना कोई कर नहीं सकता, और जब वो एक धर्म की स्थापना करता है तो फिर कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, सब तरफ़ शांति। तुम जानते हो उस तरफ़ है रावण, इस तरफ़ है राम। रावण पर तुम जीत पाते हो, यह सब है रावण संप्रदाय। तुम ईश्वरीय संप्रदाय बहुत थोड़े हो। भक्ति का कितना सो है, जहाँ जहाँ पानी है वहाँ मेला लगता है। क्यों पेन, जहाँ नदी है वहीं मेला क्यों लगता है? क्योंकि ज्ञान का सागर शिव बाबा, उसका स्थूल रूप में हम नदी सागर इसमें जा रहे हैं। कितना खर्चा करते हैं, कितने डूबते हैं, मरते भी हैं, होता है ना मेले में कितने लोग, भगदड़ में कितने लोग मर जाते हैं, पानी में डूब कर कितने लोग मर जाते हैं, और फिर भी किए जा रहे हैं। यहाँ तो ऐसी बात नहीं है। फिर भी बात बाप कहते हैं आश्चर्यवत मेरे को पहचानंती सुनंती सुनावंती। टाइम हो गया। तो इसलिए बाबा कहता है आश्चर्यवत मेरे को पहचानंती सुनंती सुनावंती पवित्र रहंती, फिर भी अहो माया तेरे द्वारा हार खावंती। इतना कुछ करते हैं उसके बाद भी हार खा जाते हैं। तो माया कितनी प्रबल है, माया भी बहुत शक्तिशाली है, क्योंकि माया को तो बाबा रखा हुआ है कि माया तुम रहो और मेरे जो बच्चे इस लायक नहीं है उसको कच्चा खाओ, जो कच्चे हैं उसको खा जाओ, जो पक्के हैं उसको तो तुम खा नहीं सकती। कल्प कल्प ऐसे होता है, हार खावंती भी होते हैं। माया के साथ युद्ध है, माया का भी प्रभाव है ना, भक्ति को तो हिलना ही है। आधा कल्प तुम प्रारब्ध भोगते हो और भक्ति में रोज हिल रहे हैं लोग। भक्ति में ऐसा नहीं कि अचानक कोई हिलेगा, रोज हिल रहे हैं। जरा सा कोई प्रॉब्लम आता है तुरंत हिलते हैं, तुरंत भगवान को दस को बात सुना देते हैं, देवी देवता को तुरंत कथा कहानी सुना देते हैं, इतना व्रत किए, इतना त्योहार किए, इतना ये किए, फिर भी मेरे साथ ऐसा। तो आधा कल्प तुम प्रारब्ध भोगते हो, फिर रावण राज से भक्ति शुरू होती है। उनकी निशानियाँ भी कायम है। विकार में जाते हैं तो फिर देवता तो रहे नहीं। वे कैसे विकारी बनते हैं यह दुनिया में कोई जानते नहीं कि किस तरह से विकारी बनते हैं हम, क्योंकि सतयुग त्रेता धीरे धीरे कोई भी चीज़ क्वालिटी भी है ना, तो धीरे धीरे कोई भी चीज़ आप कपड़ा ही खरीदते हैं तो लगातार नया तो नहीं रहता, उसका क्वालिटी धीरे धीरे कम होते होते एक, एक समय ऐसा आता है जब आप इसको रिजेक्ट कर देते हैं। तो सृष्टि के साथ भी ऐसा ही हुआ था। भगवान बहुत अच्छी सृष्टि बनाया, सतयुग त्रेता, और उसके बाद से धीरे धीरे वो सतयुग से ही सीढ़ी दिखा दिया है, एक एक सीढ़ी नीचे उतरते जा रहे थे। द्वापर के आने के बाद हमारा वो स्थिति जो योग से हम बच्चे पैदा करें, ये स्थिति नहीं रही। और तब हुआ विकार का प्रवेश, और जैसे ही विकार का प्रवेश हुआ दुख तकलीफ मेरा बढ़ता गया, और दुख तकलीफ बढ़ता गया तो भगवान को तो नहीं जान रहे थे, लेकिन ये जान रहे थे कि हमारे पूर्वज बड़े खुश थे, तो उन पूर्वजों की हम पूजा करने लगे। शास्त्रों में लिख दिया है वाम मार्ग में गए, लेकिन कब गए यह नहीं समझते। खजुराहो में अज-, अजंता एलोरा में जो मंदिर में गंदे गंदे चित्र बनाए गए हैं देवी देवताओं के, तो लोग सोचते हैं ऐसा क्यों बनाया गया। उसका भी अर्थ था कि देवी देवताएं ही गलत मार्ग में गए, उन चित्रों का अर्थ ये था। लेकिन कब गए यह नहीं समझते हैं। यह सब बातें अच्छी रीति यह सब बातें अच्छी रीति समझने और समझाने की है। यह भी तब समझें जब निश्चय बुद्धि हो, उनकी कशिश होगी, कहेंगे ऐसे बाप से हमको मिलाओ, परंतु पहले देखो घर जाने के बाद वह नशा रहता है। ज्ञान लिया उसके बाद घर गए तो वो स्थिति रही। निश्चय बुद्धि रहते हैं, भल याद सतावे, चिट्ठी लिखते रहें, आप हमारे सच्चे बाबा हो, आपसे ऊंचा वर्षा मिलता है, आपसे मिलने बगैर हम रह नहीं सकते। मतलब उस समय साकार में बाबा बोल रहा है कि मधुबन कोई आया, उसको ज्ञान दिया गया और वो चिट्ठी लिख कर लगातार कांटेक्ट में रहा, तब मानेंगे कि हाँ वो बाबा का पक्का बच्चा है, उसको कुछ ज्ञान समझ में आया है। अगर जाने के बाद चुपचाप भूल गया, एक चिट्ठी भी नहीं लिख रहा है, इसलिए बाबा कहता है ना, ऐसे भी जीवन में रोज रोज पोता में लिखेंगे तो उससे कांटेक्ट बना रहता है, तो इसलिए कांटेक्ट बना कर रखना है। सगाई के बाद मिलना होता है, सगाई के बाद तड़पते हैं। तुम जानते हो कोई भी लड़का लड़की की शादी हो, सगाई हो जाता है ना, तो उसके बाद सोचता है कि कब शादी हो जाता है, सोचता है ना। तो हमारी सगाई हो गई है बाबा से, तो हमें भी तड़पना चाहिए ना कि कब बाबा को का एकदम पूरी तरह से बन जाए। तुम जानते हो हमारा बेहद का बाप, टीचर, साजन आदि सब कुछ है, और, और सबसे दुख मिला, उनकी एवज में तो बाप सुख देते हैं ना। और सबसे किस, किसी से सुख मिला है क्या? बहुत अल्पकाल का सुख मिला है। पति पत्नी हो, माँ बच्चे हो या बाप बेटा हो, सब का कुछ समय कुछ समय के अंतराल में पेपर आता है और उसमें दिखता है कि जो संबंध है उसमें कितना कच्चा है सब संबंध। कोई भी संबंध ऐसा नहीं है जिसको कहेंगे कि परफेक्ट है। जब रहता तो भगवान आता क्यों? तो वहां भी सब सुख देते हैं। इस समय तुम सुख के संबंध में बंध रहे हो। यह पुरुषोत्तम बनने का पुरुषोत्तम युग है। मूल बात है अपने को आत्मा समझना है और बाप को याद करना है। याद से खुशी का पारा चढ़ेगा। जितना जितना हम याद करेंगे ना, क्योंकि वो आनंद का सागर है, उसकी याद में रहेंगे तो वो आनंद का फीलिंग हमारे अंदर आने लगता है। जैसे कोई याद करेंगे, कोई बुरा आदमी को याद करेंगे जिसके प्रति आपके मन में कड़वाहट है, तो मन कड़वाहट से भर जाता है, तो वो तो प्रेम का सागर है, उसको याद करेंगे तो उसका गुण नहीं आएगा मेरे अंदर।
तो इसलिए बाबा कहते हैं हमने सबसे जास्ती भक्ति की है, धक्के बहुत खाए हैं, ब्रह्मा बाबा से ज्यादा भक्ति कौन किया होगा। अभी हम लोग को कह दिया जाता है कि आप लोग तो भक्ति छोड़ा दिए। भक्ति जब पूरा हो जाता है तब ज्ञान, तब ज्ञान का ज्योति जगता है। तो अब बाप आया है वापिस ले जाने, तो जरूर पवित्र बनना है, दैवी गुण धारण करने हैं, पोता मेल रखना है। सारे दिन में कितने को बाप का परिचय दिया। आज बाबा इस, इस चीज के लिए हम सबको बता रहा है, बाप का परिचय देने बगैर सुख नहीं आता, तड़पन लग जाती है। बाबा आया है परम धाम से और रोज ज्ञान दे रहा है और सब निमित्त बनाया है कि कितने लोगों तक हम ज्ञान पहुंचा सकें। और बस हम खा रहे हैं, पी रहे हैं, तैयार हो रहे हैं, घर परिवार में लौकिक में खाली इसी सब में फंसे हुए हैं। यज्ञ में बहुत विघ्न भी पड़ते हैं, मारे खाते हैं, और कोई सत्संग नहीं जहाँ पवित्रता की बात हो। यहीं पर ये बात है, पवित्रता की यही बात है, और कोई बात करता नहीं, करेगा तो उन लोग का पेट कैसे चलेगा। संन्यासी बोले कि तुम भी मेरे तरह संन्यासी हो जाओ, फिर संन्यासी का पेट कैसे चले। तो यहाँ तुम पवित्र बनते हो तो असुर लोग तो विघ्न डालेंगे ना। यही दिखाया गया शास्त्रों में, क्या दिखाया गया कि यज्ञ पड़ रहा था उसमें हड्डी डाल करके, हड्डी डालकर विघ्न डालते किसी तरह का। तो विघ्न मतलब हड्डी नहीं डालना, विघ्न डालने का मतलब यही है काम विकार के लिए आप पत्नी है ज्ञान में चल रही है उसको आप नहीं चलने दे रहे। पावन बनकर घर जाना है, संस्कार आत्मा ले जाती है। कहते हैं युद्ध के मैदान में मरेंगे तो स्वर्ग में जाएंगे, इसलिए खुशी से लड़ाई में जाते हैं। लेकिन क्या स्वर्ग में जाते हैं? ये जो लड़ाई है तो लोगों को मारने की लड़ाई है। कौन सी लड़ाई में मरने के लिए बाबा बोला था? अपने विकारों से लड़कर, अपने देहभान को मारकर और एक नए जन्म में आना, उसको कहते थे कि मौत। वैसी मौत में बाबा कहता कि स्वर्ग में जाएंगे, वो मर जीवा जन्म के बाद। तो अभी हम सोचते हैं जो दो देश युद्ध लड़ रहे हैं और फौजी आपस में लड़ते हैं और बोलते हैं कि मैदान में मरेंगे तो स्वर्ग जाएंगे, नहीं जाएंगे स्वर्ग में, क्योंकि यहाँ तो आत्मा भाई भाई आपस में लड़ रहे हैं, क्योंकि पता ही नहीं है कि हम आपस में रिश्ता हमारा क्या है। तुम्हारे पास कमांडर, मेजर, सिपाही आदि कहाँ कहाँ से आते हैं, स्वर्ग में कैसे जाएंगे? तो कौन है कमांडर, कौन है मेजर? क्या हम रूहानी कमांडर नहीं है? हम रूहानी सेना नहीं है? इसलिए अपने आप को तय करना है कि हम हैं कौन। हम सबसे बड़ा बाबा यहाँ पर बैठा हुआ है जिस रूहानी सेना के हम फौजी हैं। जब बॉर्डर में आपका लड़ रहा है तो वो बॉर्डर का सैनिक बोल दे कि मेरा बेटा हुआ है, हम अभी चले जाते हैं अपना घर और युद्ध छिड़ा हुआ है, तो आप सुरक्षित रह पाएंगे? किसी भी लौकिक काम के लिए वो अगर चला अपना बॉर्डर का अपना ड्यूटी छोड़ दे तो क्या हम सुरक्षित रह पाएंगे? तो हमें भी सेना नियुक्त किया गया है और हमें ड्यूटी दी गई है और हम ड्यूटी नहीं निभा रहे हैं, तो क्या हमारा संसार सुरक्षित रहेगा? जिस कार्य के लिए बाबा ने हमें चुना है क्या वो कार्य हो पाएगा? तो हम अपनी ड्यूटी से भाग रहे हैं।
हम अपनी ड्यूटी नहीं निभा रहे हैं। तो ये तो यहाँ पर अगर ड्यूटी नहीं निभाते हैं ना फौज में, ये लौकिक फौज में, तो यहाँ पर तो कोर्ट मार्शल कर दिया जाता है, आपको गद्दार घोषित कर दिया जाता है। और यहाँ क्या करेगा बाबा? हम यहाँ, क्योंकि यहाँ तो सिर्फ एक नौकरी से गद्दारी किया गया है, देश से गद्दारी और अपने कार्य से गद्दारी किया गया। यहाँ तो हम पूरे विश्व परिवर्तन के लिए चुने गए थे और यहाँ हमने सर, संसार की सर्व आत्माओं के साथ गद्दारी की है। यहाँ हम अपने चौरासी जन्मों का भाग्य में लकीर लगा देंगे, बाबा कुछ नहीं करेगा, हम अपने भाग्य में लकीर लगा देंगे। तो लड़ाई के मैदान में मित्र संबंधी याद आते हैं, अब बाप समझाते हैं सबको वापस जाना है, अपने को आत्मा समझो, भाई भाई समझो, बाप को याद करो, जो जितना पुरुषार्थ करेंगे उतना ऊंच पद पाएँगे। वो लोग कहते हैं कि हम भाई भाई हैं, परंतु अर्थ तो नहीं जानते। अर्थ जानते तो कहते हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब है भाई भाई, और कह रहे हैं और आपस में लड़ भी रहे हैं। फिर भाई भाई कह रहे हैं तो कुछ समझे कि भाई बहन तो नहीं कहा आपने, केवल पुरुष पुरुष भाई हैं और स्त्री लोग लड़े आपस में क्या? ये अर्थ था सबका ना, बहुत गहरा अर्थ है। कर सब कुछ रहे हैं लेकिन स्थूल में, सूक्ष्म में कुछ भी नहीं जानते। तो इसलिए बाबा कहता है कि क्यों, कैसे जानेंगे जब बाप को ही नहीं जानते। लोग समझते हैं कि हम निष्काम सेवा करते हैं, हमको फल की इच्छा नहीं है, परंतु फल तो जरूर मिलना है ना। ठीक है, हम निष्काम सेवा कर रहे हैं, हम किसी से कुछ मांगने नहीं जा रहे, लेकिन हमारा निष्काम सेवा तो एक शिव बाबा करता है। हमारा तो बहुत बड़ा स्वार्थ है कि हम स्वर्ग में जाएँगे, परंतु फल बाबा, इसलिए बाबा कहता है फल तो जरूर मिलना है। निष्काम सेवा तो एक बाप ही करते हैं। बच्चे जानते हैं कि बाप की कितनी ग्लानि की है, देवताओं की भी ग्लानि की है ना। देवताओं के बारे में तो कृष्ण के बारे में कह दिया कि सोलह हजार एक सौ आठ रानी, और उससे कितने बच्चे हैं उसका कोई हिसाब नहीं। उसके बाद मजाक भी उड़ाते हैं कि कितने समय में जाते होंगे अपनी पत्नियों के पास। ये देवताओं की ग्लानि, और उस देवता की पूजा भी करते हैं और उसके बारे में गलत तरह का बात क्या बोलते हैं कि रुक्मिणी को घर में रखा है और प्रेमिका राधा के साथ मूर्ति बनी हुई है, जानते नहीं है तो कुछ भी बोले जा रहे हैं। तो आप अब देवताएँ किसी की हिंसा तो कर नहीं सकते, यहाँ तो तुम डबल अहिंसक बनते हो, ना काम कटारी चलाना है ना क्रोध करना है। क्रोध भी बड़ा विकार है। कहते हैं बच्चों पर बहुत क्रोध किया, बाप समझाते हैं थप्पड़ आदि कभी नहीं मारना। उन यशोदा माँ ना एक खाली बेलन दिखाई थी अपने बच्चे को, और ब्रह्मा बाबा देख लिया, ज्ञान में नहीं था उस समय, लेकिन देख लिया और उसी समय इशारा किया और उसके बाद बच्चे को उठाकर मिठाई दिलाया। उसके बाद पत्नी को बोला कि आज तुम बड़ी हो, क्योंकि रिश्तों का रिस्पेक्ट वो भूल जाएगा क्योंकि तुम रिस्पेक्ट नहीं की। कल को वो बच्चा है उसका ऑर्गन्स बड़ा होगा तब वो भी तुम्हें बोलेगा कि मेरी माँ जब पावरफुल थी तब मेरी माँ ने तो मेरे साथ ऐसा किया था।
तो मैं भी ऐसा करूँगा। तब बच्चे भी वैसा ही करते हैं। और इसीलिए बच्चे को मार पीट कर, स्कूल भेज कर तरह तरह का अत्याचार करके हम बच्चे तैयार कर दे रहे हैं, लेकिन वो बच्चे अच्छे बच्चे नहीं तैयार हो रहे हैं। नहीं तो इतने वृद्धा वृद्धाश्रम क्यों खोलते? तो हम भी रिस्पेक्ट दें, केवल प्रेम नहीं, रिस्पेक्ट के साथ। तो इसलिए बाबा कहता है, थप्पड़ नहीं मारना, वह भी भाई है, उनमें भी आत्मा है ना, आत्मा को देखना है, वो आत्मा अपने रोल में है। कहते हैं आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती, यह बच्चा नहीं, परंतु हमारा छोटा भाई। अपने बच्चे को भी इस दृष्टि से देखना है, आत्मा समझना है। छोटे भाई को मारना नहीं चाहिए, इसलिए श्री कृष्ण के लिए दिखाते हैं ओखरी से बांधा, दिखा देते हैं ओखरी से बांधा, लेकिन क्या बाँध पाई थी यशोदा? बाँध ही नहीं पा रही थी। फिर बोले कृष्ण तुम ही कुछ करो और बंधो, लेकिन हमको बांधना है। तब एक छोटी सी डोर में, यानी प्रेम की डोर से बंध जाते हैं भगवान। वास्तव में ऐसी बातें लेकिन है नहीं। कृष्ण को, कृष्ण इतना नटखट था ही नहीं कि उसको बांधना पड़े। सतयुग में नटखट तो कोई होता ही नहीं। या भिन्न भिन्न शिक्षाएँ हैं। बाकी श्री कृष्ण को क्या प्रवाह पड़ी है माखन की? उतना बड़ा प्रिंस है, वो चोरी करेगा? तो वह भी महिमा करते हैं उल्टी चोरी की, महिमा भी करते हैं और इधर बोलते हैं कि चोर था। तो तुम महिमा करेंगे सुल्टी। अब हम महिमा को सुल्टी क्या कर दिए कि माखन तो चुराया, लेकिन कौन सा माखन? जब सभी देश आपस में लड़ेंगे तो भारत विश्व के मालिक बने का माखन खा लेगा। तो ये सुल्टी कर दिया ना। वह तो सर्वगुण संपन्न सोलह कला संपूर्ण है, परंतु यह ग्लानि की भी ड्रामा में नोंद है। बाबा कहता है इसमें भी सभी आत्माएँ संपूर्ण निर्दोष है। जब तक ग्लानि नहीं हो, जब तक अपमान नहीं हो, तो बाबा आएगा कैसे और फिर सब कुछ सीधा कैसे करेगा? सब उल्टा होगा तब तो वो सब सीधा करेंगे। तो अभी सब तमो प्रधान बन पड़े हैं। बाप आकर सतो प्रधान बनाते हैं। पढ़ाने वाला है बेहद का बाप, उनकी मत पर चलना पड़े। डिफिकल्ट से डिफिकल्ट यह सब्जेक्ट है। तो पद भी तुम कितना ऊँचा पाते हो, जितना डिफिकल्ट है श्रीमत पर चलना कह देते हैं ना कि बहुत कठिन है, तो फिर पद भी कितना ऊँचा होता है कि आप पूरे कल्प में, आधा कल्प में पूजे जाते हैं। कैसा श्रेष्ठ कर्म रहा होगा। तो अगर सहज हो तो सब इस इम्तिहान में लग जाए ना, सब कोई लग जाएगा, 800 करोड़ आत्माएँ, फिर देवी देवता सब बन जाएँगे, फिर पूजा कौन किसकी करेगा? इसमें बड़ी मेहनत है। देह अभिमान आने से विकर्म बन जाएँगे। इसलिए छुई मुई का दृष्टांत देते हैं। छुई मुई का एक पौधा होता है ना, जैसे ही छुए कि ऐसे सिकुड़ गया। तो इसलिए बाबा कहता है देह अभिमान, किसी ने कुछ कहा, मैं आत्मा हूँ ठीक है, किसी ने कुछ कह दिया अपमानित फील होगा, फिर तुरंत हो गया, देह अभिमान में आ गए।
तो बाप को याद करने से तुम खड़े हो जाएँगे, भूलने से कुछ ना कुछ भूल हो जाएगी। बाबा को भूलते हैं तभी कोई ना कोई भूल होती है, तो पद भी कम हो पड़ता है। शिक्षा तो सबको दी है, जिसकी बाद में गीता बनाई है। बाबा ने जो ज्ञान दिया अभी, उसी वही ज्ञान थोड़ा सा साक्षात्कार होगा और वही द्वापर में गीता के रूप में लिखा जाएगा, लेकिन पूरा नहीं। इसीलिए कहते हैं कि आटे में नमक बराबर। सब कुछ बता दिया जाता तो भगवान फिर क्यों आता? मनुष्य शास्त्र लिखा और उसी शास्त्र के आधार पर हम चल रहे हैं, तो जिसने लिखा वो मन भगवान से श्रेष्ठ नहीं हो गया? ये लोग नहीं समझते। गरुड़ पुराण में रोचक बातें लिखी है जो मनुष्यों को डर लगे। बोल, बोल दिया है ना कि ये करोगे तो सांप बन जाओगे, बिच्छू बन जाओगे, बहुत सारा चीज में डराया गया है। लेकिन पाप करने में भी मेच्योरिटी आ गई। अब हमें लगता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता। अरे जियो करो अपना, जब तक जीवन है ना, जो करना है अपना करके जाओ। तो रावण राज में पाप तो होते ही हैं, क्योंकि है ही कांटों का जंगल। बाप कहते हैं दृष्टि को भी बदलना है, बहुत समय से हीरे हुए, इसलिए शरीर की तरफ प्यार चला जाता है। विनाशी चीज से प्यार रखने से फायदा ही क्या? तिरसठ जन्म हमने अपने आप को देह समझ कर रखा, तो अचानक से बाबा कहता है बीच बीच में ये होता है। लेकिन विनाशी चीज से प्यार रखने से फायदा ही क्या? अविनाशी से प्यार रखने में अविनाशी बन जाता है। बच्चों को यही डायरेक्शन है, उठते बैठते चलते फिरते बस बाप को याद करो। अच्छा, मीठे मीठे सिखी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार है, शरीर विनाशी है, उससे प्यार निकाल कर अविनाशी आत्मा से प्यार रखना है। अविनाशी बाप को याद करना है। आत्मा भाई भाई है, हम भाई से बात करते हैं, यह अभ्यास करते रहना है। विचार सागर मंथन कर अपनी ऐसी अवस्था बनानी है जो मुख से कभी कोई उल्टा सुल्टा बोल ना निकले। मतलब हर वक्त हमारी स्थिति ऐसी हो कि हमें याद रहे कि हम ब्राह्मण हैं। हम भूल जाते हैं कि हम ब्राह्मण हैं, हम अपने स्टेज को भूल जाते हैं और हम साधारण स्थिति में आ जाते हैं। और बोलते हुए भी कभी-कभी ऐसा होता है, बोलते हुए भी लगता है कि जानते हैं कि हम ब्राह्मण हैं, फिर भी लगता है कि पूरा कंप्लीट कर ही ले। ये मन की कमजोरी, मन के अधीन हो जाना, क्योंकि मन को आदत पड़ा हुआ है ना, वो बोलता जा रहा है तो उस समय, इसलिए बाबा बोलता है ना, एक सेकंड में फुल स्टॉप लगाने की कोशिश करो, नहीं अब नहीं। कदम कदम पर अपना पोता मिल चेक करना है, क्या मैं संपूर्ण रूप से श्रीमत का पालन कर रहा हूँ, कर रही हूँ, ये चेक करना है। वरदान है, निमित्त और निर्माण भाव से सेवा करने वाले श्रेष्ठ सफलता मूर्त भव। सेवाधारी अर्थात सदा बाप समान निमित्त बनने और निर्माण रहने वाले। एक तो निमित्त कि करण करावनहार बाबा है, मैं केवल निमित्त ट्रस्टी हूँ, और निर्माण वो स्वरूप जिसका ज्ञान हम दे रहे हैं, केवल ज्ञान देने के नहीं, उस स्वरूप धारण करने के। और दूसरा, कोई मानसान की अपेक्षा, निर्माण का दो निर्माण होता है, एक में मूर्धन्य लग जाता है और एक में न लग जाता है। तो उसमें हो गया मान स्थान की अपेक्षा नहीं, और इसमें होता है वो स्वरूप जिस जिस मतलब जिसका ज्ञान दिया जा रहा है ना, बाप समान स्थिति। तो इसलिए बाबा कहता है निर्माणता ही श्रेष्ठ सफलता का साधन है। जिसका ज्ञान हम दे रहे हैं वो स्वरूप बनकर जब हम ज्ञान देंगे ना, तब किसी को ज्ञान समझ में आएगा। जैसे कि गांधी जी को बोला क्या ना कि बच्चा गुड़ खाता है, इसको बोलिए नहीं खाए, बोला एक सप्ताह बाद आना। फिर एक सप्ताह बाद गई तो बोला कि एक सप्ताह बाद और एक सप्ताह बाद आना। तो दूसरे सप्ताह में बोला कि बच्चे गुड़ मत खाना, बस इतना ही। तो उसकी माँ बोली कि आप पहले क्यों नहीं बोले? बोले हम पहले गुड़ बहुत पसंद कर रहे थे और छोड़ने का अभी तक प्रयास कर रहे थे, अब छूट गया। जब हम खुद नहीं छोड़े तो हम किसी को सलाह कैसे दे सकते हैं? तो जब हम ज्ञान ले रहे हैं तो हम वो स्वरूप जब तक धारण नहीं किए हैं तब हम किसी को, जब हम क्रोध खुद कर रहे हैं तो हम आपको कैसे कर सकते हैं कि आप क्रोध न करें, आपको टच होगा। तो इसलिए बाबा कहता है किसी भी सेवा में सफलता प्राप्त करने के लिए नम्र, नम्रता भाव और निमित्त भाव धारण करो। एकदम नम्र और निमित्त की मैं ट्रस्टी हूँ, करण करावनहार वो बैठा हुआ है, तो हर कार्य में सफलता होगा। जब हम सोचते हैं कि हम कर रहे हैं तो एक तो भारीपन, फिर चेहरे में वो नम्रता नहीं रहेगा। जैसे ही मेरापन आता है नम्रता साइड से निकल जाती है। तो इसलिए बाबा कहता है इससे सेवा में सदा मौज का अनुभव करेंगे। सेवा में कभी थकावट नहीं होगी। कोई भी सेवा मिले, लेकिन इन दो विशेषताओं से सफलता को पाते सफलता स्वरूप बन जाएंगे। कोई भी सेवा मिले, लेकिन दो विशेषता, एक नम्रता और दूसरा ट्रस्टीपन, निमित्त भाव, मेरा कुछ भी नहीं, करण करामन महार वो बैठा हुआ है वो कराएगा। स्लोगन है, सेकंड में विदेही बनने का अभ्यास हो तो सूर्यवंशी में आ जाएंगे। अगर सेकंड में आत्मिक स्वरूप में स्थित होने का अभ्यास पक्का है तब सूर्यवंशी में आएंगे, तब आप सतयुग में आएंगे। तो इसीलिए बाबा बार बार क्या कहता है, एक सेकंड में ब्रेक लगा सकते हो। अब ब्रेक ऐसा लगाना कि समझ हो कि हाँ हमको ब्रेक लगाना है। गाड़ी आप चला रहे हैं, आपको थोड़ी दूर में ही समझ में आ जाएगा कि कोई आ रहा है, उससे पहले ही आपको माइंड मेकअप कर लेना है और आपको ब्रेक लगा देना है। लेकिन आप एकदम सामने आ जाएगा, आपका ध्यान दूसरे तरफ भटका हुआ है, एक्सीडेंट हो जाएगा। ब्रेक तो लेंगे आप, लेकिन वो ब्रेक किसी काम का नहीं, आप भी डैमेज होंगे, अगला को भी डैमेज करेंगे। इसीलिए बाबा कहता है निरंतर एक एक सूक्ष्म से सूक्ष्म ध्यान रखना, ताकि हम तुरंत स्टॉप अपने आप को लगा सके, अपने मन बुद्धि को। ठीक है, ओम शांति।